चलिए अब इस कथन के दूसरे भाग के बारे में विचार करते हैं, जिसके अनुसार कोशिका को सजीवों में मूलगामी कार्यात्मक इकाई कहा गया है। हम इस कथन को समझने के लिए मानवीय शरीर और उसके कार्यों को ही उदाहरण के रूप में लेंगे। आप जानते हैं कि हमारा शरीर विविध प्रकार से हलचल करता है। जब भी हम हलचल करते हैं, जैसे किसी वस्तु को लेने के लिए नीचे झुकना, बैठना या उठना, या फिर सिर्फ अपने शरीर को घुमाना, या फिर अपने शरीर के किसी भाग को बगल में घुमाना, या फिर एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना, इन सभी कार्यों में हम शरीर की विविध मांसपेशियों का उपयोग करते हुए शरीर को हिलाते हैं। ये सारी गतिविधियाँ संभव हो पाई हैं क्योंकि मांसपेशियों में नियंत्रित संकुचन और विश्राम अर्थात ढीला पड़ने की क्षमता होती है। इन मांसपेशियों का विशिष्ट प्रकार के ऊतकों से निर्माण होता है जो लंबी पतली कोशिकाओं द्वारा तैयार होता है, जिन्हें मस्कुलर फाइबर या मांसपेशी तंतु कहा जाता है। मांसपेशी तंतु कोशिका या फिर मांसपेशी तंतु के कोशिका द्रव्य में बड़ी मात्रा में लंबे और पतले सिकुड़े हुए प्रोटीन के रेशे पाए जाते हैं। इन प्रोटीन युक्त तंतुओं के कारण ही हर एक मांसपेशी तंतु में तनने की और ढीले पड़ने की क्रिया होती है। मस्तिष्क से संदेश मिलने पर सारे मांसपेशी तंतु इन्हें एक गठरी के समान बांधा होता है, जिससे मांसपेशियों का निर्माण होता है। उनके कोशिका द्रव्य में स्थित प्रोटीन युक्त रेशे एक दूसरे से सटकर खींचे जाते हैं, जिसके कारण उनकी लंबाई कम हो जाती है, जिसके कारण मांसपेशी तंतु और इसी कारण संपूर्ण मांसपेशी में ही तनाव या संकुचन महसूस होता है, जिसके फलस्वरूप हिलना संभव हो पाता है। इस प्रकार इस उदाहरण में सजीव प्राणी जिस कार्य को कर रहा है वो है शरीर के भाग को हिलाना। मांसपेशी तंतु वे कोशिकाएँ होती हैं जो मांसपेशियों के ऊतकों का निर्माण करती हैं। प्रोटीन के रेशों में आए संकुचन के कारण मांसपेशी तंतु में संकुचन निर्माण होता है, जिससे मांसपेशी में संकुचन होता है। सारांश में हर एक मांसपेशी तंतु के कोशिका द्रव्य में बड़ी मात्रा में प्रोटीन युक्त रेशे होते हैं। हजारों की संख्या में मांसपेशी तंतुओं का गठरी के समान एक साथ आकर मांसपेशियों का निर्माण। शरीर के भाग में दो या दो से अधिक मांसपेशियों का एक साथ आकर शरीर को गतिमान बनाना, अतः मांसपेशी तंतु वे संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाइयाँ हैं जो मानव को हलचल करने की क्षमता प्रदान करते हैं। चलिए मानवीय प्रणाली के एक और उदाहरण के बारे में चर्चा करते हैं। हम जानते हैं कि जो अन्न हम खाते हैं वो अन्न हमारी पाचन व्यवस्था में पाचन और अवशोषण की प्रक्रिया से गुजरता है।
अन्न मुँह में चबाया जाता है और वो ग्रासनली के ज़रिए पेट में जाता है, जहाँ पर उस पर रासायनिक पाचन प्रक्रिया होती है। इस प्रक्रिया में जटिल पोषक तत्व जैसे प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन सरल पोषक तत्वों में होता है, जिसे हमारे शरीर में आसानी से अवशोषित किया जा सकता है। हमारा पेट अनेक रसायनों का मिश्रण और एंजाइम्स निर्माण करता है, जिन्हें गैस्ट्रिक जूस अर्थात पाचक रस कहा जाता है। ये तत्व रासायनिक पाचन की क्रिया में बहुत मदद करते हैं। आमशाही ग्रंथियाँ और गैस्ट्रिक ग्लैंड्स जो पेट के दीवार में होती हैं, वे इन पाचक रसों को बनाती है और पेट में इन्हें स्त्रवित करती हैं। ये ग्रंथियाँ उपकला ऊतकों से बनती हैं और ग्रंथिमय उपकला कोशिकाएँ पाचक रस के आवश्यक घटकों का निर्माण करती हैं। अतः ये कहना सर्वथा उचित होगा कि उपकला कोशिकाएँ जो पेट की परतों का आवश्यक भाग होती हैं, वे पाचन की प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। इसी प्रकार से अन्न पाचन की प्रक्रिया से प्राप्त होने वाले सरल पोषक अणु जैसे ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, विटामिन, फैटी एसिड अर्थात वसायुक्त अम्ल को भी हमारे छोटे आंतड़ी में सोख लिया जाता है। छोटे आंतड़ी की भित्तिका या दीवार की सबसे भीतरी परत भी उपकला ऊतकों से माइक्रोविल्ली के रूप में बनी होती है। यही माइक्रोविल्ली पोषक तत्वों के अवशोषण से संबंधित या अंतर्निहित होते हैं। उपरोक्त उदाहरणों द्वारा हमने यह जाना कि मानवीय शरीर में हिलने की प्रक्रिया, पाचन क्रिया या फिर अवशोषित करने की प्रक्रियाएँ कोशिका के स्तर पर वास्तव में किस प्रकार घटित होती है। इसी प्रकार हम इस बात को स्पष्ट कर सकते हैं कि सजीव प्राणियों में घटित समस्त कार्य जैसे पोषकता और ऊर्जा प्राप्त करना, विकास, वातावरण को दी जाने वाली प्रतिक्रिया, शरीर की मरम्मत और रखरखाव, प्रजनन आदि कोशिका स्तर पर ही घटित होते हैं। और ये बात सारे प्राणियों के लिए सत्य है। भले ही उनके शरीर की रचना और उसकी प्रणालियाँ कितनी भी सरल या फिर कितनी भी जटिल क्यों न हो। इसी कारण कोशिका को सजीवों की मूलभूत कार्यात्मक इकाई कहना सर्वथा उचित होगा। सारांश, सजीवों की प्रमुख विशेषताओं को जाना, जीवन की और सजीवों की मूलभूत संरचनात्मक इकाई के रूप में कोशिका का स्पष्टीकरण, जीवों और सजीवों के मूलभूत कार्यात्मक इकाई के रूप में कोशिका का स्पष्टीकरण। यदि आपको इस संबंध में कोई भी प्रश्न हो तो आप इस सत्र दी गई जानकारी को पुनः एक बार सुनें और समझें। क्यों ना अब आप इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं।
सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखी गई पहली कोशिकाएँ कौन सी थी? कोशिका का आकार नापने के लिए किस इकाई का इस्तेमाल किया जाता है? कोशिका अंग के अध्ययन और निरीक्षण हेतु किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? हमें आशा है कि जब आप पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ ये पाठ ठीक से पढ़ेंगे, आपको इन सभी प्रश्नों के उत्तर प्राप्त होंगे। अगले सत्र में हम कोशिकाओं के प्रकार और सूक्ष्म जीवों के बारे में बात करेंगे।